बहुत ज़्यादा इजी ट्रिक आपको मैं बताने वाला हूं और आपके पास में कोई भी स्मार्टफोन हो ये ट्रिक आपके फ़ोन में वर्क करेगी। बस आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो को देखना है। तो देखो आपको सबसे पहले मैं एक फर्स्ट स्टेप जो हमारा है तो आपको यहाँ पर जाना है गूगल प्ले स्टोर पे। तो गाइस आपको यहाँ पर जाने के बाद में सॉलिड एक्सप्लोरर करके एक फाइल मैनेजर है, इसे आपको डाउनलोड कर लेना है। अब देखो ओपन करने के बाद में कुछ इस तरह से इसका इंटरफेस आता है, जैसे कि अभी आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको सिर्फ नेक्स्ट नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है, यहाँ पर भी नेक्स्ट नेक्स्ट करेंगे आप और नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद में यहाँ से आप देखेंगे तो I accept वाला बटन है, इसमें आप सिंपली क्लिक करना और डन कर दीजिएगा। और गाइस बीच में आपको कोई भी स्टेप वगैरह नहीं छोड़ना है। अब यहाँ पर देखो जनरेट वाला ऑप्शन है, इसमें आप सिंपली क्लिक कर दीजिएगा और इस तरह से आपको इसका इंटरफेस देखने को मिलता है। तो गाइस यहाँ पर बड़े ध्यान से आपको देखना है। अब मैं आपको नेक्स्ट स्टेप बता दूं, यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहले आपको ये ऑप्शन मिलेगा जो कि है एंड्रॉइड वाला। सिंपली आप एंड्रॉइड पर क्लिक करिएगा और कोई भी ना बीच में वीडियो का पार्ट भी स्किप नहीं करना है आपको, जिससे कि कोई भी मिस्टेक ना हो।
गाइस और ये जो मैं स्टेप बता रहा हूँ आपको सिर्फ एक बार करना है और आप ये सब कर लेते हैं तो आप यदि नेक्स्ट बार करेंगे तो आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
अब यहाँ पर आप देखेंगे आपको डाटा वाला ऑप्शन है, इसमें क्लिक करिएगा। अब आपको एक ऑप्शन जनरेट करने के लिए बोलेगा, ये परमिशन के लिए, इसे आप जनरेट पर क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ पर आपको यूज़ this folder कर देना है। अब यहाँ पर अलाउ कर देंगे आप। सिंपली मैं जैसे आपको बताता हूँ वैसे आपको करते जाना है। अब यहाँ पर आपको सर्च मैनेजर में सर्च कर लेना है। ये सर्च में यहाँ पर आप देखेंगे theme बस लिखना है आपको, यहाँ से सिंपली theme लिख दीजिएगा। अब जैसे आप theme लिखते हैं तो आपको सर्च रिजल्ट में ये theme वाला एक ऑप्शन आ जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं, इसमें क्लिक कर लीजिएगा। अब एक फाइल आएगी, आपको एक फाइल वाला ऑप्शन आएगा, तो सिंपली इसे फाइल को आप इनेबल मतलब कि ओपन कर लीजिएगा। इसके बाद में आप देखेंगे आप यहाँ पर miui का ऑप्शन आएगा, इसे भी आप ओपन कर लीजिएगा। अब यहाँ पर इतने सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। मैंने जैसे कि आपको बताया आपको वीडियो का पार्ट कोई भी स्किप नहीं करना है। अब यहाँ पर theme का ऑप्शन है, यहाँ पर आप theme पर क्लिक करना और देखो मैं इतना आपको ये इतना सारा बता रहा हूँ, आपको एक बार बस करना पड़ेगा। अब जब सेकंड बार आप करेंगे तो आपका सिर्फ दो ही स्टेप में हो जाने वाला है। आगे मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे कर सकते हैं। बाकी अभी आप देखेंगे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, डाटा और डाउनलोड वाला, तो सिंपली आप डाटा पर क्लिक कर लीजिएगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे कुछ इस तरह से बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर सबसे ऊपर वाला एक ऑप्शन है कंटेंट वाला, यहाँ पर आप सिंपली कंटेंट पर क्लिक कर दीजिएगा। अब इसमें आप सर्च बॉक्स में आप पहले से थीम्स लिखा है, इसे आप काट दीजिएगा और यहाँ पर आपको लॉक स्क्रीन सर्च करना है। सो गाइस यहाँ पर आप देखेंगे नीचे साइड में आएंगे आप तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा लॉक स्क्रीन वाला और लॉक स्टाइल वाला। तो मैं आपको फिर से बता दूं, आपको ये लॉक स्क्रीन वाले पर क्लिक करना है, स्टाइल में नहीं क्लिक करना है। आपको ये लॉक स्क्रीन पर यहाँ से सिंपली क्लिक कर दीजिएगा। अभी ये मेरे में सिर्फ एक ही theme से अवेलेबल है, मतलब मैंने एक ही theme को डाउनलोड करके रखा है। आप जितने भी theme डाउनलोड करके रखेंगे वो सारे के सारे यहाँ पर आ जाएंगे लॉक स्क्रीन में जो भी वॉलपेपर लगा है। जैसे कि मैं आपको लॉक स्क्रीन दिखा देता हूँ, ये वाला वॉलपेपर हमारा अभी सेट है। और गाइस यदि आपके मोबाइल में बहुत सारे वॉलपेपर वगैरह है, मतलब कि थीम्स आपने डाउनलोड करके रखा है, तो कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा।
अब सिंपली आपको ढूंढने के लिए आप इसे चेक भी कर सकते हैं, ऐसे क्लिक करिएगा आप। अब क्लिक करने के बाद में ऊपर साइड में ये एक एरो देखने को मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसमें आप क्लिक करिएगा और यहाँ पर आपको इमेज वाला ऑप्शन मिलेगा, इस सिंपली इमेज पर क्लिक कर लेना। अब इमेज पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर ये गैलरी वाला ऑप्शन है, यहाँ पर आप गैलरी पर क्लिक करिएगा तो ये गैलरी ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगी। आप इससे आप पता कर सकते हैं कि ये कौन सा लॉक स्क्रीन है करके। और यदि आपने एक ही theme डाउनलोड करके रखा है तो मैं आगे आपको बताता हूँ वैसे ही करना है। और आपने बहुत सारे डाउनलोड करके रखा है वॉलपेपर या थीम्स वगैरह, तो आपको सेम टू सेम स्टेप करना है फॉलो, जैसे कि मैं अभी आगे आपको बताने वाला हूं। अब इसके बाद में आपको वॉलपेपर चूज कर लेना है, आपको जो भी वॉलपेपर लगाना है वो वाला। जैसे कि आप यहाँ से करेंगे इस तरह से तो ये फाइल हमारी आ जाती है और यहाँ से आप जो फोल्डर देख लेना जिसमें आपका वॉलपेपर रखा हुआ है। जैसे कि मेरा यहाँ पर रहा है पिक्चर में ये वाला वॉलपेपर अभी आप देख सकते हैं। इसे आपको सिंपली यहाँ से कॉपी करना है, यहाँ से सिंपली आप कॉपी कर लीजिएगा, ये कॉपी हो गया है। अब कॉपी करने के बाद में आपको सिंपली इस तरह से स्लाइड करना है और हम पहले जैसे जो भी ऑप्शन किया था वहां पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर आपको ये पेस्ट वाला ऑप्शन मिलेगा, इसमें सिंपली क्लिक कर दीजिएगा, ये पेस्ट हो जाएगा। जैसे कि अभी आप देख सकते हैं ये पेस्ट हो गया।
सो गाइस, यदि आपको खुद का वॉलपेपर लगाना है यहाँ से या फिर एडजस्ट करना है तो देखो यहाँ पर आपको इस तरह से एडजस्ट कर लेना है और इस तरह से आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है। अब देखो स्क्रीनशॉट आपकी निकल गई है और आपको मैंने जो स्टेप बताया पहले वैसे ही आपको स्टेप फॉलो करना है। ये वाला वॉलपेपर आप सेट कर सकते हैं लॉक स्क्रीन में।
अब इसके बाद में जो हमारा लास्ट स्टेप है, मतलब जो फिफ्थ स्टेप है हमारा, इसमें आप क्लिक करके रखिएगा और यहाँ से कुछ इस तरह से ये रीनेम वाला ऑप्शन आ जाएगा, इसमें आप क्लिक करना। अब क्लिक करने के बाद में ये जो सारा का सारा टेक्स्ट है इसे पूरा का पूरा कॉपी कर लेना है यहाँ से। और कॉपी करने के बाद में अभी इसे रीनेम कर देना, आप पूरा हटा देना और कुछ भी डाल सकते हैं यहाँ से आप डाल दीजिएगा। और लास्ट में ये डॉट लिखा है, इसे डॉट डालना और यहाँ पर जे पी और जी डालना है, ये आपको भूलना नहीं है, जे पी जी। और इसके बाद में सिंपली ओके कर देना। अब ये जो हमने वॉलपेपर लेके आया था इसे सिंपली आप क्लिक करिएगा। अब क्लिक करने के बाद में इसी ये रीनेम वाला ऑप्शन है, इसमें क्लिक करेंगे आप तो जो हमने कॉपी किया था पहले, जो हमने जो टेक्स्ट कॉपी किया था अभी, इसे सिंपली आपको यहाँ पर पेस्ट बस कर देना है। जो हमने कॉपी किया था वो वाला यहाँ पर पेस्ट करूंगा तो ये पेस्ट हो गया। अब देखेंगे ये पेस्ट हो चुका है। अब गाइस आपको कुछ नहीं करना है, आपको बैक आ जाना है, theme मैनेजर पे चले जाना है, अपना जो भी theme लगाया हो उसमें आपने चले जाना है। यहाँ से मैंने ये वाला theme लगा के रखा है तो इसको आपको सिंपली फिर से अप्लाई कर देना है एक बार और, जैसे कि मैं यहाँ पर अप्लाई करके आपको बता देता हूँ। अब अप्लाई कर दिया आपने, इसके बाद में आप देखेंगे आपका जो lock screen है वो चेंज हो गया होगा। जैसे कि मैं यहाँ से दिखा देता हूँ आपको, तो ये देखो आप यहाँ से आप देख सकते हैं हमने जो wallpaper change कर दिखाया है यहाँ से। तो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही, और वीडियो को लाइक कर देना अभी तक नहीं किया है तो, और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इस तरह की वीडियो हमारे चैनल में मिलती रहती हैं।